राज्य करमचारी से जुड़े सैक्रों करमचारी ने आज विभिन्न मांगो को लेकर एक दिवसी धर्ना प्रदर्शन करते हुए मुरादाबाद कमिशनर के माध्यम से ग्यापन भी प्रदेश सरकार को प्रेशित किया है विभिन्न विभागों से जुड़े राज्य करमचारी पिछले कई सालों से अपनी पेंशन बहाली और दूसरी मांगो को लेकर धर्ना प्रदर्शन करते आ रहे हैं आज उसी कड़ी में राज्य करमचारी संयुक परिशद के बैनर तले सैकलो करमचारी सिविल लाइन स्थिक अंबेटकर पार्क में इकठा हुए और एक जनसभा करते हुए अपनी मांगों पर चर्चा की इस प्रदर्शन में स्वास्ते विभाग नगरमिगम सहिप कई विभागों के मंडल भर से सैकलो करमचारी पहुँचे हुए थे जिन्होंने कई घंटे धर्नास्थल पर अपनी बात रखते हुए एक मार्च निकाला जो मुरादाबाद कमिशनर कार्याले पहुँचे और नारे बाजी करते हुए प्रदेश सरकार के नाम एक 20 सूत्य मांग पत्र कमिशनर को सौन्पर्देश के करमचारी की विभाग समस् देने की मांग कैशले शिलाज सुविदा की मांग वेतन विसंगतियां दूर करने की मांग हमारे निगम प्रादिकरन के जो करमचारी हैं उनको राज करमचारी के बरावर दर्जा देने की मांग ऐसी तमाम मांग हैं जो पिछले लंब समय से लंबिच चल रही हैं और हम सरक प्रदेश के रास्ते पर ले जा रहा है लेकिन विकास के रास्ते पर ले जाने वाला सबसे सुसक्त माद्यम इस परदेश का करमचारी की समस्याओं का निराकरान सरकार नहीं कर पा रही है तो मेरी सरकार से मांग है कि इन समस्याओं का करमचारी समस्याओं को जो 22 सूत्री मांगपत परिश्यत का है इसका निराकरान कराया जाए नौ अक्टूबर 2008 को जो मुख सचिवे साथ जो समझोता हुआ था उसको लागू कराया जाए और इसके बाद भी इस सरकार इन सब हमकी सेवाएं आपकी सफाई सेवाएं आपका जलनिगाम आपका जो है कलेक्टेट आपका सिचाई पीड़ोडी शिक्षा विवाग सब पूरी तरह से बंद रहे होगा और निश्ची तुरूब से जनता को असुविदा होगी हम जनता को कोई असुविदा नहीं पचाना च पूर्वा किस परदेश के करमचारी की समस्याओं को नेराकरन किया जाए